दोस्तों आज बात करेंगे shaitaan movie की सक्सेस का क्या राज है। आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वैसे तो रीमेक मूवीज़ के मामले में पिछले कुछ समय से बॉलीवुड का टाइम काफ़ी ख़राब चल रहा है। अधिकतर रीमेक मूवीज़ Box Office पर औंधे मूवी गिरी हैं, पर shaitaan film एक अपवाद बनकर आई है। एक गुजराती फिल्म का रीमेक होने के बावजूद ये फिल्म आजकल Box Office पर छाई हुई है। इस फिल्म ने बढ़िया शुरुआत करते हुए अपने पहले दिन इंडिया से तकरीबन चौदह करोड़ पचहत्तर लाख रुपीस का, दूसरे दिन अट्ठारह करोड़ पचहत्तर लाख रुपीस का और तीसरे दिन बीस करोड़ रुपीस के आसपास का कलेक्शन किया था। मतलब शुरुआत के तीन दिनों में ही इस फिल्म ने इंडिया से फिफ्टी करोड़ रुपीस से ज़्यादा कलेक्शन कर लिया था, जो कि इस टाइप की मूवीज़ के लिए काफ़ी बड़ी बात है। इस फिल्म को रिलीज हुए सिक्स डेज गुजर चुके हैं और इसका इंडिया से जो अब तक का टोटल कलेक्शन है वो सेवेंटी फोर करोड़ रुपीज़ के आसपास हो गया है। और अगर इस फिल्म का बजट देखें तो जो कि सिक्सटी से सिक्सटी फाइव करोड़ रुपीज़ के आसपास बताया जा रहा है, और उस हिसाब से देखें तो ये फिल्म ऑलरेडी हिट हो चुकी है। वैसे देखें तो ये फिल्म ठीक ठाक है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, पर बढ़िया आपका टाइम पास तो कर ही देती है। आप चाहें तो इस फिल्म का रिव्यू हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। फिर भी ये फिल्म इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है, इसका एक कारण तो यह है कि इस फिल्म का सब्जेक्ट मतलब हॉरर, सस्पेंस, थ्रिलर, जादू टोना, वशीकरण, ये सब आपको अगर एक फिल्म में देखने को मिल जाए तो पब्लिक उसके लिए एक्साइटेड हो ही जाती है। कुछ अलग, कुछ नए टाइप का सिनेमा देखने को मिलता है, क्योंकि इस तरह की मूवीज़ वैसे भी कम ही बनती। वैसे सस्पेंस थ्रिलर टाइप की जो मूवीज़ होती हैं वो फिर भी देखने को मिल जाती हैं, पर इस फिल्म का जो सब्जेक्ट है किसी को बस में करने वाले मतलब कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, जो कि बॉलीवुड की फिल्मों के हिसाब से देखें तो काफ़ी नया है। और एक कारण ये भी है कि इस तरह की मूवीज़ में कोई बड़ा स्टार कम ही काम करता है, और इस फिल्म के साथ दो बड़े स्टार Ajay Devgan और R Madhavan का नाम जुड़ा हुआ है, जिनकी अपनी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। और इन दोनों के अलावा बाकी फिल्म में जितने भी कलाकार हैं सभी ने बहुत बढ़िया काम किया है, जिसकी वजह से ये फिल्म इतनी मज़ेदार लगती है। स्पेशली R Madhavan और Ajay Devgan की बेटी की भूमिका निभाने वाली जानकी काम फिल्म में बहुत ही बढ़िया है। बाकी सब तो फिर पब्लिक के ऊपर डिपेंड करता है, जो भाग गया वो भाग गया, फिर उसके पीछे कोई कारण नहीं होता। अगर आपने ये फिल्म देख ली है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये फिल्म कैसी लगी।